रोस की ताजा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करे बी एच बीसी न्यूस चैनल साथी रोस के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथी हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूलें हिंदूओं के प्रमुक्तियोहारों में से एक गणेश चतूर्थी जिसे ही विनायक चतूर्थी के नाम से भी जाना जाता है मान्यता है कि इसी दिन बुद्धी, सम्रिधी और सौभाग्य के देवता स्री गणेश का जन्म हुआ था इस पर्व को देश भर में खास तोर से महराष्ट और मध्यप्रदेश में हरसुलास, उमंग और उत्सा के साथ मनाया जाता है यह त्यहार पूरे दस दिन तक मनाया जाता है स्री गणेश के जन्म का यह उत्सव गणेश चतुर्दर्शी के दिन समापत होता है गणेश चतुर्थी के दिन भक्त प्यारे बप्पा की मूर्थी को घर लाकर उनका सत्कार करते हैं और उनकी इस्थापना करते हैं दस्वे दिन्यानी की अनंत चतुर्दसी को विसरजन के साथ मंगल मूर्थी भगवान गणेश को विदाई दी जाती है साथ ही उनसे अगले बरस जल्द आने का वादा भी लिया जाता है हिंदु पंचान के अनुसार भादु पद्रियानी की भादो मा के शुक्ल पक्षि चतूर्थी को भगवान गणेश का जन्म हुआ था उनके जन्म दिवस को ही गणेश चतूर्थी कहा जाता है ग्रेक्रोरियन कलेंडर के अनुसारिय त्योहार हर साल अगस्तिय सितंबर के महीने में आता है इस बार गणेश चतूर्थी दो सितंबर को है यानि की आज से गणेश चतूर्थी सुरू हो रही है कई प्रमुक जगोहों पर भगवान गणेश की प्रतिमा इस्तापित की जाती है इस प्रतिमा का नौ दिन तक पूजन किया जाता है बड़ी संक्या में आसपास के लोग दर्शन करने पहुंसते हैं नौ दिन बाद गाजे बाजे के साथ स्री गनेश की प्रतिमा को किसी तालाब या नदी में विसरजित किया जाता है। हिंदु धर्म में भगवान गनेश का विसेश स्ताने कोई भी पूजा, हवन या मांगली कारया उनकी स्तुति के बिना अधुरा है। हिंदुआ में गणेश वंदना के साथ ही किसी नए काम की सुरवात होती है। यही वज़ा है कि गणेश चतुर्थी यानि कि भगवान गणेश के जन्म दिवस को देश भर में पूरे विदिविदान और उत्साह के साथ मनाया जाता है। महराष्ट और मध्यप्रदेश में तो इस परो की छटा देखते ही बनती है। सिर्फ चतुर्थी के दिन ही नहीं बलकि भगवान गणेश का जन्म दिवस को पूरे दस दिन यानि की अनंत चतुर्दसी तक मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी का सिर्फ धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व नहीं है बलकि है राश्य एक तकावी प्रतीक है। बलकि उत्तुर्थी का सिर्फ नहीं है।